साथियों आज भारत नई रिती और नई नीती पर चल रहा है उरी हमले के बाद बारत ने सर्जिकल स्ट्राइक करके आतं के आकाओं को पहली बार उस बासा में समझाया जो बाशा वो समझते हैं आप मुझे पताईए मैंने सही किया कि नहीं किया ये काम मुझे करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए क्या सरकारे सोती रहे वो आपको मंझूर है चोकीदार सो जाई आपको मंझूर होगा आपको जागने वाला चोकीदार चाहिए कि नहीं चाहिए देश को जिताने वाला चोकीदार चाहिए कि नहीं चाहिए भाईयों बेनों पूरी के बात सबूत मांग रहे थे सबूत अभी पुलवामा हमला हुआ तो भारत के वीरों ने जो काम किया ऐसा काम दसकों तक कभी नहीं हुआ है कि हमारे वीरों ने आतंकियों को उनके घर में गुश करके मारा है आतंकियों को उनके सरपरस्तों को भारत से इस तरह के जबाब की उम्मीद नहीं थी कि वे सोच रहे थे कि मोदी ने पहली बार सर्जिकल स्टाइक की तो दिसी बार भी ऐसा ही कुछ करेंगे और इसलिए उन्होंने क्या किया सीमा पर बड़ा तैनाती कर दी टैंक लाकर कर पता नहीं क्या क्या रख दिया कि उन्होंने यहां सारी सजावट कर दी हम उपड़ से चले गया आए कर दो कि और मजा देखिए हम तो यह साप करकर के चुप थे रात के साड़ा तिन बज गए थे देश को क्यों जगाना भाई कि लेकिन यह ऐसी कि यह घटना इतनी बड़ी थी घटना इतनी बड़ी थी कि रात को साड़े तीन बजे पाकिस्तान की निंद खतम हो गई पाकिस्तान की निंद खतम हो गई हम तो चूप थे हम सोच रहे थे क्या होता है देखते हैं पाकिस्तान ऐसा घबड़ा गया था कि थी पांच बुजे उसने ट्वीट करके रोना शुरू कर दियां दूनिया को उनकी हालत बिगिडियां के समाधार हमने नहीं पाकिस्तान नहीं दिये थे जब सर्जी कल श्लाइक हुआ था देश को खबर पहले हमने की थी इस बार हम देखते हैं नए तरीके से आगे बढ़ें और वही रोने लगे वो तो यही सोच रहे थे कि भारत पर घाव किये जाओ हमले किये जाओ प्रोक्सी वर किये जाओ भारत तो कुछ नहीं करेगा वह हाथ पर हाथ जोड़ करके बैठा रहेगा देश के दुष्वनों में भारत के प्रतिय जो सोच बरी है तो उसका मूल कारण 2014 के पहले जो सरकारे थी रिमोट कंट्रोल वाली उनका रवईया ऐसा था इसके कारण इनको यादत हो गई थे साथियों भारत कभी नहीं बूल सकता कि 26 गयारा को 26 गयारा 2008 को मुंबेबे पाकिस्तान से आया आतंकियों ने आतंकी हमला किया था क्या भूल सकते हैं क्या उस समय कुछ करने की जरोतिक नहीं थी दुनिया हमारे साथ खड़ी हो जाती कि नहीं हो जाती लेकिन इसके लिए कि दम चाहिए दोस्तों कि अ कि अ कि सारे सबूत कि पाकिस्तान में बैठे आतंके आतंक का आतंकियों के प्रूप मिल रहे थे सारे प्रूपुन को गुनेगार चिद्ध करे थे लेकिन भारत ने क्या किया पाकिस्तान को कैसे जवाब दिया खबरे तो ये भी है उस समय भी हमारी सेना हमारी बायू सेना हमारी नव सेना बदला लेने के तयार थी सेना का खुन गरम हो रहा था दिल्ली ठंडे बिस्तर में पड़ा था लेकिन हमारे सुरक्षाबलों को इजाज़त नहीं दी गई उनके हाथ पैर बांद कर रखा गया क्या हाथ पर बांद करके आतंग का मुकाबला हो सकता है क्या सेना के जवानों के बेडिया पहन करके हम कहोगे मारो ये चल सकता है क्या क्या ऐसे देश की सुरक्षा होती है क्या क्या देश के दुस्पन के साथ ऐसी नर्मी बरत दिखनी चाहिए क्या साथ योई यही वज़ा थी कि मुंबई हमले के बाल भी देश में लगातार आतंके हमले होते रहे याद करिए साल 2010 में फूरे में एक बेकरी में बंदमाका हुआ उसी साल 12 नसी में 10 आसमें एक घाट पर बंदमाका हुआ याद करिए साल 2011 में मुंबई में फिर आतंकी हमला हुआ आपेरा हाउस जावरी बाजार दादर में बंफटे फिर उसी साल 2011 में दिल्ली हाई कोड के सामने भी बंदमाका हुआ एक के बाद एक बंदमाके हो रहे थे सैंकडो बेस के सूर लोग मारे जा रहे थे सैंकडो गायल हो रहे थे इन हमलों के तार भी हर बार सीमा पाँट जुड़े हुए थे लेकिन पहले की सरकार ने क्या किया उन लोगोंने अपनी नीती नहीं बढ़ लिए सिर्फ ग्रह मंत्री बढ़ ले अम नीती बदलनी चाहिए कि गिरम मंत्री बदलना चाहिए साथियो अगर पहले की सरकार में दम खम दिखाया होता तो आतंकियों को उसी भासे में जिवाब दिया होता जो भासा वो समझते हैं तो आज आज आतंक इतना बड़ा जो नासूर बन गया है वो नहीं बन पाता सितंबर 2016 में सर्जिकल स्ट्राइक और इस साल फरवरी में ऐस्ट्राइक के बाद आतंक के आँकाओं को समझ आ गया है कि ये पुराने वाला भारत नहीं है भारत की कारवाई के बाद अब वो बुरी तरह बोखलाये हुए है देश के सुरक्षावल हमारे वीर जमान अपना काम कर रहे है लेकिन इस देश के अनागरी के तौर पर हमें भी सतर्क रहना अपना दाईत्वन निभाना है हर उस ताकत को जवाब देना है जो देश के टुकडे टुकडे करने का सपना देख रहा है जो बारत में हमले की साजिस रत रहे है हमें उन लोगों पर भी अपनी द्रश्टी रखनी है जो ही समाएं भाईय भहनो एक बात की और भी देश के नागरी को कुछ ध्यान देना होगा आज हमारे देश के भीतर अपने आपको बड़े नेता मानने वाले लोग सत्ता के सिहासन पर बुद्कान में बैटे हुए लोग जो बाशा बोल रहे हैं उस बाशा से दुश्मनों को ताकत मिल रही है दुश्मनों को ताकत मिल रही है यह लोग यहां विवाधित बयान दे रहे हैं सवाल भारत के वीरों के प्वरांखा रहे हैं और उनके निवेदनन सुनकर के तालिया पाकिस्तान में बज़ रही है ऐसे लोगों को तेश की जनता ने शही रास्ते पर लाना चाह ये नहीं लाना चाहिए यह सही प्रांते पलनाने का काम आप करोगे नहीं करोगे